नमस्कार, मैं हूं MR STOCK. तो दोस्तों, शेयर बाजार के निवेशकों को कुछ ही दिन में मल्टीबैगर रिटर्न देने वाली Vikas Ecotech लिमिटेड ने इस साल अपने कर्ज को घटाने की योजना बनाई है। दोस्तों, कंपनी ने अब तक कई फेज में धीरे-धीरे बैंकों का कर्ज घटाने की कोशिश की है, जिससे इसके मुनाफे पर हमें पॉजिटिव असर देखने को मिला है। शेयर बाजार एक्सपर्ट का कहना है कि बैंक कर्ज घटने की वजह से Vikas Ecotech के मुनाफे में अच्छी तेजी दर्ज की जा सकती है। दोस्तों, हाल ही में Vikas Ecotech ने शेयर बाजार को जानकारी दी है कि उसने बैंक को पाँच करोड़ रुपए का कर्ज लौटा दिया है और इसके बाद Vikas Ecotech का टोटल कर्ज साठ करोड़ रुपए है, यानी कि अब Vikas Ecotech को बैंक को साठ करोड़ रुपए लौटाने हैं। बता दें कि Vikas Ecotech पर बैंकों का एक सौ एक करोड़ रुपए का कर्ज था, जो अब घटकर साठ करोड़ रुपए पर आ गया है। दोस्तों, Vikas Ecotech ने शेयर बाजार को ये जानकारी दी है कि चालू वित्त वर्ष के दूसरे तिमाही में Vikas Ecotech ने दस करोड़ रुपए का कर्ज और चुकाने की योजना बनाई है, यानी कि अगर इस क्वार्टर में Vikas Ecotech बैंकों का दस करोड़ रुपए का कर्ज चुका देती है तो इसका टोटल कर्ज तकरीबन पचास करोड़ रुपए रह जाएगा। दोस्तों, इस फाइनेंशियल ईयर में Vikas Ecotech ने अपनी कंपनी को जीरो डेट कंपनी बनाने का टारगेट रखा है, यानी कि इस कंपनी के ऊपर कोई कर्ज नहीं होगा आने वाले क्वार्टर में। वहीं अगर हम Vikas Ecotech के शेयर की बात करें तो इस शेयर ने तीन अप्रैल दो हज़ार बीस से अपने निवेशकों को तकरीबन पाँच सौ परसेंट तक का बम्पर रिटर्न दिया है। दोस्तों, इसी बीच Vikas Ecotech ने एक बड़ी घोषणा की है। दरअसल कंपनी ने कहा है कि वो एक रिसर्च लैब स्टैब्लिश करने जा रहा है। कंपनी का कहना है कि ऐसा करने से कामकाज में अच्छी तेजी दर्ज की जा सकती है। दोस्तों, कंपनी ने इससे पहले ये अनाउंसमेंट किया था कि उसे पचास करोड़ रुपए का स्पेशलिटी पॉलीमर कंपाउंड और पॉलीमर एडिटिव का ऑर्डर मिला है और इस प्रोजेक्ट को इसी साल अगस्त सितंबर में पूरा करना है। दोस्तों, मार्केट एक्सपर्ट का कहना है कि इसके बाद हमें फिर से Vikas Ecotech के शेयर में बढ़त देखने को मिलेगा। बहरहाल, आप कमेंट करके बताइए कि आपको इस कंपनी के शेयर में कितने का प्रॉफिट या फिर कितने का लॉस हो रहा है। दोस्तों, अगर आपको जाना है कि कौन से कंपनी का शेयर कब बाय करना है या फिर कौन से कंपनी का शेयर कब सेल करना है तो आप हमारे Telegram चैनल को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।